नमस्कार दोस्तों, MARKSANS PHARMA लिमिटेड के शेयर में आज के ट्रेडिंग सेशन में देखेंगे 2.26% के क्लियर तेजी देखने को मिल रहा है। तो उसी के साथ में देखेंगे स्टॉक में बुलिश कैंडल बना। प्रीवियस कैंडल को देखेंगे तो स्टॉक में एक रेड कैंडल बना था और आज एक बुलिश कैंडल बनाया, राइट। तो क्या यहाँ पे स्टॉक में तेजी आएगा, डिटेल में समझते हैं। दोस्तों नोटिस करेंगे जब स्टॉक यहाँ से ऊपर बढ़ ही रहा था, जैसे कि हमने नोटिस किया था स्टॉक ऊपर बढ़ ही रहा है, तो स्टॉक ने जो रेजिस्टेंस बनाया था, अगर मैं एक लाइन यहाँ पे ड्रॉ कर लो, आप देखेंगे 179 या फिर 180 का मान सकते हो। तो स्टॉक ने 180 रुपये को रेजिस्टेंस बनाने के बाद नीचे आया, दोबारा जाकर 180 को रेजिस्टेंस के पास में जहाँ पे रुका हुआ है, राइट। तो यहाँ पे देखें तो एक्जैक्टली 180 के पास में ये रेड कैंडल बना दिया, जो कि गिरावट का सिग्नल था। लेकिन मैंने आपको क्लियरली बोला था कि अगर स्टॉक अपना प्रीवियस का ये जो कैंडल आपको दिखाई दे रहा है, यानी कि ये वाला जो ग्रीन कैंडल, अगर इसके नीचे क्लोजिंग करेगा या तो ही गिरावट आएगा। तो आप देखेंगे इसके नीचे अभी तक क्लोजिंग हुआ नहीं है। स्टॉक में यहाँ से एक बुलिश कैंडल तो बन ही रहा है, लेकिन ये स्ट्रॉन्ग पॉजिटिव कैंडल नहीं है। स्ट्रॉन्ग पॉजिटिव कैंडल क्यों नहीं है? क्योंकि दोस्तों अगर आप देखेंगे इसके जो रेजिस्टेंस लेवल 180 में है और इसका जो प्रीवियस के कैंडल है वो भी मतलब उससे ऊपर का हाई लगा, राइट। जब इसके ऊपर जाएगा यानी 180 के ऊपर अगर क्लोजिंग कर देगा तो आप मानेंगे कि स्टॉक में तेजी आएगा। आप चाहो तो 185 को फॉलो कर सकते हैं, क्योंकि ये भी एक नियरेस्ट का रेजिस्टेंस लेवल है। तो इस तरीके से मूवमेंट बनने का पॉसिबिलिटी अभी भी है। आप चाहो तो एक ट्रेंड लाइन और भी यहाँ पर ड्रॉ कर सकते हैं, जो कि अप ट्रेंड का सिग्नल दे रहा है, राइट। तो सारे कंडीशन हमारे सामने बिल्कुल पॉजिटिव आ रहा है, बिल्कुल शानदार मूवमेंट बना रहा है यहाँ पर, और पॉसिबिलिटी बिल्कुल हाई है यहाँ पे स्टॉक ऊपर जाने के लिए। अब बात आती है कि अगर ऊपर जाएगा तो क्या टारगेट हमें देखने को मिल सकता है। दोस्तों मैं आपको शॉर्टकट टारगेट बताता हूँ, जो शॉर्ट टर्म टारगेट होने वाले वो आपको दिखा देता हूँ, ठीक है, क्योंकि वही आपका बहुत जल्दी काम आने वाला है। तो जो शॉर्ट टर्म टारगेट रहेगा, अगर ये 185 या 180 को ब्रेकआउट करे तो टारगेट की बात करेंगे। ऐसे तो आप देखेंगे तो यहाँ पे पहला टारगेट हिट होता हुआ दिखाई दे रहा है, तो इसका आगे का जो टारगेट रहेगा 187 में रहेगा और नेक्स्ट रहेगा 200 में रहेगा, उसके बाद रहेगा 209। बाकी रहा इसके ऊपर का क्या टारगेट रहेगा वो हम आने वाले वीडियोस में समझेंगे। जब इसका ब्रेकआउट हो जाएगा तो आगे का टारगेट भी मैं आपके साथ में जरूर डिस्कस करूंगा, राइट। दोस्तों यहाँ पे वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिए। स्टॉक में बाय और होल्ड करने की कोई भी सलाह सुझाव नहीं है, वीडियो एजुकेशन पर्पज बनाया गया। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।